कैल्शियम तो कैल्शियम जो है वो सबको पता है कि भाई हेल्दी है हेल्दी है बोन्स के लिए। बट शायद आपको पता है नहीं पता है कि इंडिया जो है बहुत डेफिशिएंट है इंडियंस कैल्शियम में। और उसका एक रीजन ये भी है कि क्योंकि हम डेफिशिएंट हैं विटामिन डी में, है ना। तो ये पहले भी एक उसमें हमने देखा था कि सत्तर से नब्बे परसेंट लोग, हम लोग इंडियंस, हम लोग के अंदर विटामिन डी की कमी है। विटामिन डी की कमी है, इसके कारण कैल्शियम की भी हमें कमी हो जाती है। क्यों है विटामिन डी की कमी? क्योंकि कुछ रहना सहना भी ऐसा ही है कि फुल स्लीव्स के कपड़े या साड़ीज, है ना, या फिर यह कि खुद ही बहुत बाहर ज़्यादा निकलते नहीं है, घर में ज़्यादा, ऑफिसेज में ज़्यादा, और विंटर्स और रेनी सीजन में तो वैसे भी बढ़ जाती है। तो फिर क्या होता है, जब विटामिन डी की कमी होती है तो क्योंकि विटामिन डी ही हेल्प आउट कराता है कैल्शियम को एब्जॉर्प्शन में गट में, तो फिर वो कैल्शियम भी एब्जॉर्ब नहीं होता है। अब क्या होता है कि जब एब्जॉर्ब ही नहीं होगा तो कमी हो जाएगी। अब क्या कैल्शियम जो होता है ना, निन्यानवे परसेंट तो बोन्स में होता है हमारे शरीर में, और वन परसेंट जो होता है वो ब्लड में होता है। अब ये जो है ब्लड जो है बड़ा स्मार्ट है, वो क्या करता है कि जब भी अब ये है कि हमारी डाइट्स में कमी हो रही है, विटामिन डी कम नहीं एक्सपोजर हो रहा तो कैल्शियम कम, तो ब्लड is so smart कि वो अपना लेवल पूरा करने के लिए वो बोन से निकालना शुरू हो जाता है, है ना। और हम क्या करते हैं, हम जाके अपना ब्लड कैल्शियम, सीरम कैल्शियम करा लेते हैं, ब्लड ब्लड का टेस्ट करा लेते हैं। डॉक्टर भी एडवाइस कर देता है कि ठीक है, कमजोरी लग रही है, ऐसा लग रहा है तो चलो कैल्शियम करा लो। तो कैल्शियम कराया, वो बिल्कुल ठीक आया। वो ठीक आना भी है क्योंकि ब्लड ने तो अपना काम कर लिया, उसने तो निकाल लिया बोन्स के अंदर से। अब ये है कि बहुत कम बार होता है कि खुद हम अपने बोन्स का टेस्ट करा रहे हैं कि भाई बोन डेंसिटी हमारी कहाँ पे है, बोन डेंसिटी कहाँ पे है। और इस तरह के अगर जहाँ भी कैंप्स लग रहे हो ना तो वहां हमें जाना चाहिए। जैसे अभी अपने हॉस्पिटल में ही हमारे यहाँ मैमोग्राफी कैंप लगा तो जाना चाहिए। जैसे मैंने किसी कुछ लोगों को बोला तो वो कह रहे हैं हमें कौन सा कैंसर हो गया जो हम मैमोग्राफी कैंप में जाएं। तो <laughs> ये कैंसर ना हो इसके लिए ये कैंप्स लगते हैं ताकि ये डिटेक्शन हो, अर्ली डिटेक्शन हो। कैंसर हो गया तो फिर आपको मैमोग्राफी कैंप क्या, फिर तो आपको फिर अलग ही <laughs> वो रहेगा। तो ये सब में हमें वो करना है। और कुछ मिथ्स हैं कैल्शियम के बारे में, और ये जो सारा कुछ बताया जा रहा है ये अभी अक्टूबर 2023 में नब्बे हजार लोगों पे ये स्टडी हुई है कैल्शियम और विटामिन डी की। तो कैल्शियम का इंपॉर्टेंस ना ही हमारी बोन्स में है, हमारे हार्ट और मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन में भी है। इवन जो हार्ट बीट करता है ना, इसीलिए वो ब्लड जो है कैल्शियम निकाल लेता है बोन्स के लिए, क्यों बोन्स में से, क्योंकि उसको हार्ट को बीट कराना है। और हार्ट बीटिंग, हार्ट पंप नहीं करेगा तो आप सबको पता है कि जब तक हार्ट चल रहा है तभी तक हम जिंदा हैं। तो वो हार्ट की पंपिंग, मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन, नर्व्स के मतलब उसको नर्व्स की हेल्थ, नर्व्स कंडक्शन, मैंने कुछ गर्म छुआ और अगर मेरी नर्व्स वीक है, वो सिग्नल्स जा नहीं रहे तो मेरा हाथ जल जाएगा। तो नर्व्स के कंडक्शन में तो ये और बहुत सारे इंपॉर्टेंस हैं कैल्शियम की। तो हमेशा अपनी डाइट में हमें कैल्शियम और विटामिन डी को अच्छा रखना है। एंड क्योंकि विटामिन डी कम रहता ही रहता है तो कैल्शियम इवन अगर हम डाइट में खा भी रहे हैं तो वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है। तो हमेशा सप्लीमेंट करें, और स्पेशली एक एज के बाद आके ना, तीस पैंतीस साल वाली एज के बाद आके तो लेडीज में तो और कैल्शियम गिरने लगता है, तो कैल्शियम को सप्लीमेंट करना है विद अ राइट सप्लीमेंट जिसमें विटामिन डी भी हो। खाली कैल्शियम की गोलियां खाने से नहीं होगा, विटामिन डी भी हो, उसमें मैंगनीज भी हो, उसमें मैग्नीशियम भी हो, क्योंकि विटामिन डी और मैग्नीशियम दोनों का काम है गट में से कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन को बढ़ाना। तो।